Friends, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम लोग अब gothic art पे आ चुके हैं। gothic art का हम लोग फर्स्ट पार्ट देख चुके हैं, गोथिक कला का इंट्रोडक्शन और आर्किटेक्चर पूरा देख चुके हैं। अगर आप लोगों ने ये वाला वीडियो मिस हो गया है तो इसको, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सेम वीडियो के, तो आप पहले वो देख लें, फिर हम लोग आगे का पढ़ लेते हैं आज, ठीक है। लेकिन उससे पहले हाँ बिल्कुल याद दिला दूँ, याद क्या दिला दूँ, आए, जो लोग भी नेट क्लियर हो चुके हैं साइट पे ई सर्टिफिकेट्स एंड JRF जो हैं उनका JRF लेटर अवेलेबल है, आप लोग लीजिए, उसे डाउनलोड कीजिए और देखिए, बहुत खुशी होगी। तो एक बार फिर से बहुत बहुत बधाइयाँ आप सबको, आपके हाथ में JRF letter and NET certificate है उसके लिए। एंड जो लोग उस चीज़ को, उसको अचीव करने में भाई लोग ज़रा सा रह गए हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरी ट्रेन अभी भी चल रही है, वैसे ही आपको भी अपनी ट्रेन चलानी है। और उसी की तर्ज पे हम लोग पुराने वीडियोस को ही आगे बढ़ाते हुए हमारी western art की टाइमलाइन में क्या लेके आने आए हैं, gothic art, गोथिक कला, जिसे दोस्तों लेट मेडिवल पीरियड में भी कहा जाता था, क्योंकि ये हमारा जो मेडिवल पीरियड है उसका हम कह रहे हैं कि अब इसके बाद क्योंकि रेनेसेंस चालू होगा इसलिए हम उसका ये लेट मेडिवल पीरियड के उससे gothic period पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो गोथिक कला में बहुत कुछ दोस्तों देख लिया था, ठीक है। अगर नए हो चैनल पे तो प्लीज़ पहले की वीडियोस देखोगे तभी मेरी आगे की कहानी अच्छे से समझ आएगी, मैं तो यही समझूंगी, और देखोगे तो अच्छा भी लगेगा, आपके ही काम में आएगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा आगे की वीडियोस, कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे और कुछ आपको चैनल पे भी मिल जाएंगे, तो देखिए और बताइए फिर कैसा लगा है, ठीक है। तो गोथिक कला को शुरू करते हैं आगे। ये सब देखिए part 1 जो है हम पढ़ चुके थे, ये सब हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देखिए ये सब पढ़ चुके हैं, है ना। तो मेन मेन कुछ चीज़ें क्या थी याद कर लेते हैं एक बार। पॉइंटेड मेहराबदार कोनिकल मेहराब थी, सॉरी, है ना, कांच की खिड़कियां थी, स्टेन ग्लास रंजीत कांच की, है ना, और उस पर एम्ब्रॉयडरी ट्रेसरी होती थी, ठीक है, ये सब चीज़ें। और बहुत सुंदर तरीके से मेहराब और ये सब बनाए गए थे और बहुत अच्छे चर्चेस, कैथेड्रल्स, इनको हम डिटेल में सब पढ़ चुके हैं, ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें। हिल फोर्ट्स जो भी बनेगी यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके थे, ठीक है। अब हम लोग आज क्या शुरू करने वाले हैं, Murti kala, ठीक है। तो मैंने आपको लास्ट टाइम क्या बोला था कि हम लोग दो पार्ट में गोथिक ख़त्म कर देंगे, लेकिन मैं आज फिर हाथ जोड़ के आपसे माफ़ी मांगती हूँ कि दो पार्ट में तो नहीं हो पाएगा भैया, क्योंकि बड़ा है, ठीक है। तो आज हम लोग Murti kala और चित्रकला पढ़ लेते हैं और इसका नेक्स्ट चैनल में अपन लोग बहुत डिटेल से, क्योंकि देखिए अब जो शुरू होने वाला है, अभी तक कहानियाँ फटाफट हो गई थी, है ना, और आप लोगों ने बड़ा जल्दी जल्दी ना कन्फ्यूजन रखे सब पढ़ लिया।
लेकिन अब जो है, अब हमारे कलाकार आने वाले हैं, ठीक है। कलाकार को पढ़ना है, बहुत डिटेल में पढ़ना है और बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, मतलब बहुत शानदार तरीके से पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? क्योंकि उनमें से ही बहुत क्वेश्चन आते हैं, बहुत क्वेश्चन आते हैं और अपन समझेंगे तभी पता पड़ेगा, ठीक है। तो भैया किमाबुओ, गिएटो, ड्यूसियो ये सब आ चुके हैं अब, है ना, इनसे शुरुआत करेंगे। तो उसके लिए अपन सेपरेट थर्ड वीडियो लेके आएंगे, ठीक है, लास्ट वीडियो। लेकिन ये वाले वीडियो में अभी हम क्या देख रहे हैं, हम लोग मूर्तिकला और चित्रकला किस किस समय कैसे कैसे वो हुई है, उसका डेवलपमेंट वो देख लेते हैं। क्योंकि देखिए दोस्तों, मैं ये समझती हूँ ज़्यादा लंबा वीडियो लेते हैं ना तो मेन मेन पॉइंट्स छूट जाते हैं, मतलब बहुत छोटी छोटी चीज़ें छूट जाती है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि हम लोग डिटेल में उसको डिस्कस करें तो मज़ा आएगा, ठीक। तो शुरू करते हैं मूर्तिकला से, बढ़िया सी। गोथिक युग की मूर्ति शिल्प में प्रांच अलंकारिक परंपराओं से मुक्त होकर प्रकृति की अनुकृति का प्रयत्न किया गया, जिसमें वानस्पतिक रूपों का उत्सुकतापूर्वक अर्थात पूर्णतः पूर्वग्रहरहित दृष्टि से निरीक्षण किया गया है, ठीक है। क्या है भाई, तो इसमें सिर्फ अलंकारिकता है, उसको थोड़ा सा हटा के नेचुरल की इमिटेशन अनुकृति पे ध्यान दिया है और वनस्पति रूपों का उत्सुकतापूर्वक से उसका चित्रण भी, निरीक्षण भी किया है, जिसमें वनस्पतिक रूपों, है ना, जो वेजिटेटिव समझो आप, रूपों का उत्सुकतापूर्वक अर्थात पूर्णतः पूर्वग्रहित दृष्टि से निरीक्षण किया गया है। इसी के साथ मानव आकृति भी स्वतंत्र अध्ययन का विषय बनी है। देखिए अपना जो टाइम है, आ, मतलब रिलीजियस है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, लेकिन अब मैं क्या बोल रही हूँ आपको, पुनरुत्थान आने वाला है। याद रखने के लिए ये सब चीज़ें हैं, ऐसा है ना, ऐसे कुछ इसकी और कोई उद्देश्य नहीं है, है ना, ये भावनाओं के लिए। तो क्या पुनरुत्थान आने वाला है, ये तो सबको पता है। पुनरुत्थान अब एक सेंटर है, है ना, उसके आगे वाले को ऐसे याद रखो और फिर उसके बाद वाले को अपन अलग से याद रखेंगे, ठीक। मतलब एक, एक तरह से उसको डिवाइड कर लो तो बहुत अच्छे से वो होता है। तो एक सेंटर पॉइंट है पुनरुत्थान, उसके पहले का है पुनरुत्थान में बहुत चीज़ें बदल जाएगी, ठीक है। तो अब बदलाव तो एकदम से नहीं आता है, तो थोड़ा थोड़ा इसमें भी चेंज होएगा, गोथिक में भी, ऐसे याद करने के लिए करिए। तो अब क्या बोल रही हूँ मैं, पुनरुत्थान सबको पहले ही अपन बता चुके हैं, क्या रिलीजियस था अभी अर्ली ईसाई कला और BYZANTINE और ROMANESQUE में, उससे अलग हटके थोड़ा सा मानवीय कृति और मानवीय भावनाओं पे ध्यान देना है, तो उसी के लिए पुनरुत्थान था, उसी चीज़ का पुनरुत्थान था, ठीक है। अपने यहाँ मतलब भारत में पुनरुत्थान तो किस चीज़ का था, क्या था भाई कि भाई अंग्रेज़ों से मुक्ति एक तरह से पानी है और अपनी बंगाल शैली बनानी, ये थी, ये पुनरुत्थान था। लेकिन वहाँ पे यूरोप वो किसी का गुलाम नहीं थे, उनको किससे आज़ादी चाहिए थी, उनको इस चीज़ से आज़ादी चाहिए थी, मतलब वहाँ के कलाकारों को। सिर्फ याद करने की चीज़ है, कोई और उद्देश्य ही नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे ये चीज़ थी एक सिंपल अपन ये बात करें तो तो उसके लिए पुनरुत्थान हुआ। मीन्स के यार टॉपिक सिर्फ क्यों हम रिलीजियस के आसपास धार्मिक को लेके ही क्यों जुड़ रहे हैं, हम लोग और भी काफ़ी टॉपिक्स पे वर्क कर सकते हैं, ये चीज़ें वो लोगों ने सोची तो ये होना है। तो देखिए जो ये gothic period है तो इसमें भी थोड़ी थोड़ी ये चीज़ें शुरू हो चुकी थी, ये कहने का मतलब है, ठीक है। साथ मानवीय आकृतियों को भी स्वतंत्र अध्ययन किया जाने लगा, जिसमें शरीर के प्राकृतिक अनुपात मीन्स जो प्रोपोर्शन होते हैं, बॉडी प्रोपोर्शन, उस पर भी ध्यान जैसे ग्रीक में दिया था, ग्रीक में भी काफ़ी अच्छे से दिया था, वैसे शारीरिक शारीरिक भंगिमाएँ जो विभिन्न भंगिमाएँ होती है, पोस्चर्स है ना, मुद्राएँ जो अलग अलग होती हैं, मुद्राएँ आदि को घनत्व सहित प्रस्तुत करना आरंभ हुआ। मीन्स एक प्रॉपरली उनको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करके और उसका वो करना आरंभ हुआ। देखिए याद रखिए एक चीज़, अब आप बोलोगे कि भाई अभी क्यों ऐसा बोल रहे हो कि अभी आरंभ हुआ, बिल्कुल मत भूलिएगा कि गॉथिक से पहले भी ग्रीक में बहुत प्रॉपरली काम हो चुका है, स्कल्पचर बहुत अच्छे से ये सब वेल प्रोपोर्शनेट ह्यूमन उस पर हो चुका है। लेकिन मैंने आपको कहा था कि एंशिएंट क्रिश्चियन है और बाइजेंटाइन है, ये है ना। देखिए मैं तो टाइमलाइन से ही बताती हूँ, इसलिए अगर आपको ये चीज़ लगेगा कि कंफ्यूज कर रहे हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं, हम जब तक इस तरह से बात नहीं करेंगे तब तक हम उस चीज़ को नहीं समझ पाएंगे, ठीक। तो एंशिएंट था, बाइजेंटाइन था, मैंने आपको इस चीज़ को बहुत अच्छे से बताया था। क्या बताया था कि एंशिएंट क्रिश्चियन और बाइजेंटाइन इन समय जो है इन लोगों का काम रिलीजियस धार्मिक पे ज़्यादा ध्यान था, और जो एक तरह से जो स्टाइल होना चाहिए, जो आर्टवर्क का स्टाइल होना चाहिए, उस पर वो लोग कम ध्यान देते थे। वो कला को एज अ रिलीजियस ही मतलब हेल्पफुल यूज़ करते थे, उनको कोई अलग से ऐसा कुछ नहीं था कि भाई हमको कला को बढ़ावा देना है, तो वो भैया इतना स्टाइल पे ध्यान नहीं देते। लेकिन गोथिक में फिर से क्या थोड़ा सा एट द एंड ये चीज़ें होने लगी कि थोड़ा थोड़ा मानवीय, एकदम नहीं लेकिन थोड़ा थोड़ा मानवीय उस पर ध्यान दिया, प्रपोर्शन पे ध्यान दिया, उस तरह से प्रॉपर मुद्राएं इन पे ध्यान दिया, ठीक है। गहरे उत्कीर्ण से आकृतियां पृष्ठभूमि से पृथक करने की प्रवृत्ति पर्याप्त मुखरित हुई। कैसे? मैंने आपको बोला था ancient Christian art is a flat, बहुत फ्लैट है। कैसे? बैकग्राउंड और आकृतियों में कोई अंतर नहीं, मतलब उस तरह से कोई डेप्थ नहीं दिख रहा। लेकिन इसमें क्या हुआ, अब जो डेप्थ एक तरह से क्रिएट होना शुरू हो गई थी, ठीक है। मूर्ति को शायद मूर्ति कॉम्पोजिशन जो भी, बाहरी अलंकरण मूर्तियों द्वारा और गुंबद का अतिरिक्त अलंकरण मूर्तियों द्वारी और गुंबद का डबल डबल कर दिया, ठीक है। बाहरी अलंकरण मूर्तियों द्वारा, जो बाहरी अलंकरण है किस चीज़ का, आर्किटेक्चर का, है ना, वो मूर्तियों द्वारा होता था। और गुंबद, जो गुंबद डोम्स हमने बताए हैं, उसका भी अलंकरण रिलीफ से किया गया है। मेहराबदार आलों में मूर्तियाँ रखी हुई है। अब देखिए, आप बोलेंगे कि पुनरुत्थान और गोथिक में फिर क्या अंतर है कि भाई गोथिक में ही भी तो मानवीय कृतियाँ और ये सब चालू हो गई, लेकिन ये सब चीज़ें मीन्स आप समझिए इसका सब्जेक्ट, गोथिक में सब्जेक्ट भी क्या है, धार्मिक ही है, लेकिन हम जो पुनरुत्थान में जाएंगे तो पुनरुत्थान में हमारा सब्जेक्ट भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो उसको ज़्यादा उसमें मत लीजिए, लेकिन बस इतना क्या बताना चाह रहे हैं कि रिली topic is religious, medieval period चल रहा है, टॉपिक हमारा जीसस क्राइस्ट से रिलेटेड और क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड ही रहेंगे, लेकिन लेकिन इसमें क्या हो रहा है, इसमें अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल जीसस क्राइस्ट का स्कल्पचर बनाया तो उसमें उनका प्रपोर्शन, उनका पोस्चर, वो सब बहुत तरीके, बहुत बेहतरीन तरीके से ध्यान दिया इनने, वर्जिन मैरी इनका बनाया, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले क्या फ्लैट फिगर्स भी बना सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। तो ये चीज़ें हुई, ये मूर्तियाँ ही कैथेड्रल्स और इनमें रखी गई, बाहर जो गुंबद हैं उनका अलंकरण भी कैसे उनके रिलीफ्स बना के हुए, और जो आले आले होते हैं मीन्स जो इस तरह का वो बनी रहते हैं, खानों खाने होते हैं ना जैसे उसमें, तो उसमें भी मूर्तियाँ इनने रखनी शुरू करी, ठीक। कुछ मानव विषय भी निर्धारित हुए, जैसे शिशु ईसा, कुमारी का अभिनंदन, भव्य रूप में ईसा, पाप पर विजय, ऋतुचर्या, ये सब मानव विषय। मानव विषय दैट मीन्स इंक्लूडिंग क्रिश्चियनिटी है, लेकिन इस तरह से इसका विषय बनने लगे। क्या रशिया दर्शन तथा धर्मशास्त्र आदि, ये सब उनके जो अलग अलग लाइफ में इंसिडेंट्स और ये सब हुए उसको उनने चित्रित किया है। मूर्ति शिल्पों में व्यक्तिगत भावों के स्थान पर जनमानस की अभिव्यक्ति हुई। मीन्स मूर्ति शिल्प में एक व्यक्तिगत, जो हम बोलेंगे कि एक पर्सनल उस चीज़ की अभिव्यक्ति से अच्छे जनमानस जो लोगों का देख के एक उस तरह की अभिव्यक्ति हुई। गौतिक शैली में तकनीकी दृष्टि से पर्याप्त कुशलता है, बहुत कुशलता से हुई हुई है, वो पहले ही देख लिया। आकृतियों की मुद्राएं और भावों की व्यंजक क्षमता में वृद्धि हुई, जो उस तरह से एक तरह से यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि इंक्रीज हुई ये सब चीज़ें। धर्म प्रचार में मानवीय करुणा के तत्व को घनीभूत करने की दृष्टि से, मानवीय जो मन की करुणा है लेकिन प्रचार किसका करना है, धर्म का, ठीक है, उसकी दृष्टि से ईसा के कष्टों तथा सूली आदि का विशेष रूप से प्रस्तुत किया गया। जो प्रॉब्लम्स जीसस क्राइस्ट ने झेली और जो उनका सूली का टाइम, मतलब वो सब चीज़, क्रूसिफिक्सियन, ये सब चीज़ें, इसको बहुत ही करुणता से शो किया गया है, ठीक है। france के आरंभिक गोथिक मूर्तिकारों ने, जो आरंभिक गोथिक मूर्तिकार, लेटर ऑन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मूर्तिकार और चित्रकार के बारे में पढ़ेंगे, तो जो france के आरंभिक गोथिक मूर्तिकार थे उन्हें रोमनस्क तथा, एक मिनट, हम्म उन्होंने ROMANESQUE तथा अविष्टित स्तंभ प्रतिमाएं भी बनाई। इस तरह से वो hindi में थोड़ा सा शायद चेंज हो गया। इन लोगों ने जो स्टार्टिंग के जो वो थे मूर्तियाँ थी उसमें क्या था, ROMANESQUE और स्तंभ प्रतिमाएं ये बनाई गई थी, ठीक है, बस इतना ही है। तेरहवीं शताब्दी में के उपासना गृह में पेरिस के नोट्रेडेम, अमीन्स तथा रीमस कैथेड्रल प्रसिद्ध हैं। ये कैथेड्रल बहुत, नोट्रेडेम है ना, अमीन्स का जो कैथेड्रल है वही नोट्रेडेम में जो है पेरिस का, और रीम्स कैथेड्रल ये प्रसिद्ध हैं। इनमें कुमारी का अंकन मीन्स वर्जिन मैरी, उनका अंकन बहुत कोमल भाव से किया गया है। फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में पूर्वी देशों की रहस्यात्मक भावनाओं के प्रभाव से विवरणात्मक और चित्रमयता बढ़ी, ठीक। चलिए आगे देखें आ, क्या लिखा है भाई। यूरोप में गोथिक शैली के वृहदाकार massive effigies of Gothic style have been, हाँ यूरोप में बहुत सारे आ, आ, अच्छे वो पुतले बने हैं वृहदाकार, और जो तत्कालीन कला अभिरुचि के सूचक थे, मीन्स उस समय जो कला रुचि थी उसके सूचक थे उस समय के, ठीक है, तत्कालीन। उत्तरी france से प्रेरणा लेते हुए भी स्तंभ प्रतिमाओं का अभाव है, मीन्स उत्तरी france से उन्हें प्रेरणा ली लेकिन फिर भी स्तंभ प्रतिमाओं का प्रतिमाओं का अभाव है। यहाँ संपूर्ण भवनों को एक साथ देखने की प्रवृत्ति रही है, अतः आकृतियों की गणनशीलता पर अलग से ध्यान नहीं दिया गया, फिर भी कहीं-कहीं संपूर्ण थ्री डी शिल्प मिल जाता है। मीन्स यहाँ का जैसे मान लीजिए पूरा भवन बना, अब क्या है, ये बोलना चाह रहे हैं कि ठीक है बहुत सुंदर बनाया मानवीय, उस पर बहुत अच्छे से ध्यान दिया, लेकिन उत्तरी france को प्रेरणा लेते हुए उनने जो स्तंभ प्रतिमा है, मीन्स स्तंभ प्रतिमा बनेगी कहाँ, बनेगी तो कैथेड्रल्स में ही है ना, तो जो स्तंभ प्रतिमा है उन पर अलग से ध्यान नहीं दिया। क्यों? क्योंकि उनका कहने का मतलब है कि भाई पूरा एक से ही देखते हैं भवन, तो उनको अलग अलग से इतने अच्छे से ध्यान बहुत जगह नहीं दिया गया है, बट कहीं कहीं जो है ऐसा थ्री डी फॉर्म भी दिया गया है, बस कुछ नहीं। आगे रंगीन अल्बास्टर शिल्प इंग्लिश कला की विशेष देन है, है ना। कलरफुल जो एल्बस्टर से जो शिल्प क्राफ्ट जो है वो बहुत तो, विशेष देन है। इससे बड़े आकार की मूर्तियाँ बहुत लोकप्रिय हुई है, जो बड़े बड़े आकार की मूर्तियाँ हैं वो बहुत लोकप्रिय हुई है, और ये अन्य स्थानों को भी भेजी गई है, अलग अलग जगह पे भी भेजी गई है। इनमें छोटे छोटे पैनल भी निर्मित किए गए हैं, छोटे छोटे पैनल, इनमें वस्त्रों, आँखों, बालों तथा पृष्ठभूमि में ही रंग लगाए गए हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ पे लगाए गए हैं, देखो इस तरह का काम किया है जिसमें बैकग्राउंड में कलर लगा दिया कपड़ों में लगा दिया, आंखों पे लगा दिया, बाल पे लगा दिया, बस बॉडी पे नहीं किया ऐसा। मतलब जैसे जो अरे वो करते हैं ना अपन बैकग्राउंड पूरा काम करके और ऊपर से आ, सिर्फ इस जगह को हाईलाइट करना है, वो वो चीज़ है बस लाइनिंग्स करके, ठीक है। पाँचवीं शती में अल्बास्टर प्रतिमाओं का चरण उत्पादन हुआ, ठीक है। पंद्रहवीं शती में अल्बास्टर प्रतिमाओं का चरम उत्पादन, चरम मतलब बहुत ज़्यादा उत्पादन हुआ। फोर्टीन सेंचुरी में नॉटिंघम सिटी म्यूजियम में मेडोना का एक सुंदर उदाहरण है, वो मैंने ढूंढा था पर मुझे मिल नहीं पाया, तो एक मेडोना का पेंटिंग बहुत सुंदर उदाहरण स्कल्पचर वहाँ पर है, ठीक। थोड़ा सा देखते हैं, देखिए अब ये जो है हमारा Notre Dame cathedral, okay okay Amiens में जो नोट्रे डैम कैथेड्रल है, आर्किटेक्ट में मैं बताना शायद भूल गई थी, मतलब मुझे ऐसा लगा कि मैंने बता दिया, लेकिन जब चेक किया तो उसमें वो नहीं था। तो नोट्रे डैम का कैथेड्रल बहुत फेमस और बहुत इंपॉर्टेंट था ये, और यही मैं लगाना भूल गई। तो सोम रिवर के पास में पेरिस के अमीन्स में है, क्या है ये नोट्रे डैम का कैथेड्रल, ठीक है। देखिए यहाँ पे यही रोज़ विंडो है, इसी तरह की मेहराबदार आर्क्स हैं, जो सब चीज़ें हम पढ़ रखें वही सब है। इस तरह से ये डबल विंडो है, ये तीन चीज़ें, यही ये चीज़ें है ना। अब कहाँ की है, तेरह सेंचुरी बारह सौ बीस से बारह सौ सत्तर के समय का है ये, ठीक। सोम रिवर के पास में जो अमीन्स है पेरिस में, वहाँ पे, ठीक। अब इसी को हम देखते हैं कि इन्हीं के बहुत सारे हमको वो मिले हैं क्या स्कल्पचर में जो हम पढ़ते हैं। तो एक बार ये देख लो पीछे से कि ये जो है ये इसके अंदर आपको देखेंगे तो ये सब लाइन से मूर्तियाँ बनी हुई है, इधर इधर ऐसे है ना। ये ये एक प्लेन चीज़ नहीं है, बहुत सारा इसका अंकन है, उसको हम थोड़ा सा क्रॉस सेक्शन में देख लेते हैं। तो ये देखिए ये उसका गेट है जो दूर से दिख रहा है, ये देखिए क्या सुंदर, देख सकते हैं इस सबको। तो इसमें से कुछ को हम डिस्क्राइब जो करते हैं वो देख लेते हैं। नोट्रे डैम में ही, पेरिस में ही है ये, क्या है, पोर्टल ऑफ द वर्जिन, कुमारी का पोर्टल। ये वर्जिन इस तरह से देखिए बहुत ही खूबसूरत है ना। तो क्या है भाई ये, तो इन दिस स्कल्पचर, सॉरी, इस मूर्तिकला के रूप में व्यक्ति भावनाओं और अभिव्यक्ति के एक रूप को एक में लुढ़का हुआ देखा जा सकता है। मीन्स इमोशंस और जो प्रोपोर्शनलिटी है आप उसको वो एक ही चीज़ में देख सकते हैं। मीन्स एक ही इसमें आप बोल रहे हैं ना कि ठीक है कैथेड्रल बनाते हैं, अलग-अलग स्कल्पचर को नहीं देखते, लेकिन इसको देख के कोई नहीं कह सकता कि इसको बहुत ध्यान से नहीं बनाया गया है, ठीक है। क्यों, अब इसी में मैं बताना चाह रही हूँ आपको क्या कि भले भले इसमें टॉपिक रिलीजियस ही है, है ना, वर्जिन मैरी है, लेकिन इनका जो आ, पूरा जो चित्रण है वो बहुत सुंदर किया गया है, पूरा प्रपोर्शन और आप बोलेंगे उनका कपड़े वगैरह सिकुड़न है, सब देख दुख के और पूरा काम किया है, है ना। तो यही बताना चाह रहे थे, ठीक। अब दूसरी चीज़ देखते हैं, Christ statue, means Jesus Christ की स्टैच्यू ये ऊपर ही बने हुए हैं, ये देखो ये लाइन से, ये भी ये क्राइस्ट जीसस क्राइस्ट ये वाला भी, जैसे उधर वर्जिन मैरी था, ये भी कहाँ पे, वहीं अमीन्स कैथेड्रल नोट्रेडा में।
शांत है, मतलब ये बहुत शांत सा मूर्ति है। सरलता इस चित्र मूर्ति कला का सार है। मीन्स ये जो मूर्ति कला है, ये जो एक तरह से पोर्ट्रेट sculpture है क्रिस्ट का, जीसस क्राइस्ट का, तो वो एक सरलता, एक शांति, वो इसका पूरा एक तरह से सार है, है ना। एक हाथ में वह जीवन के पथ की पुस्तक, देखिए जो ये चीज़ें आ सकती है, आती है कि जो एक तरह, सॉरी एक मिनट, हम्म, आ, क्या आती है कि मोस्टली पेंटिंग्स, चाहे हम BYZANTINE देखें, अर्ली ईसाई कला देखें, इनमें देखें पेंटिंग्स में जीसस क्राइस्ट का एक हाथ इस तरह से ऊपर रहता है और एक हाथ में बुक रहती है। तो वो बुक क्या होती है? तो वो बुक जीवन के पथ की एक पुस्तक होती है, है ना। एक हाथ में वो वो हमेशा पकड़ते हैं, क्या पाथ ऑफ द लाइफ कहते हैं जिसको, वो उसकी बुक होती है। और दूसरा हाथ जो है उनका ब्लेसिंग की मुद्रा में, आशीर्वाद की मुद्रा में होता है। उनका सिर उनके ऊंचे और उसके चेहरे पर भावनाओं के एक अक्षम मिश्रण का पता चलता है। जो फेस को देख के क्या पता चलता है कि एक अलग ही हाई और बहुत अलग सा इमोशंस, वो सब चीज़ उसमें है। ठीक है, कितना सुंदर है, आप भी देख सकते हैं। ये एक और है, मीन्स ये इसमें तो नहीं है, मीन्स में उसके उसका नहीं है, ये अलग से है कुछ। आगे हम जब आर्टिस्ट पढ़ेंगे ना तो उसमें भी देखेंगे, लेकिन देख लीजिए वेल ऑफ मोसेस कहते हैं इसको, मूसा का वेल, ये कुआं है, है ना। उसमें ये देखिए ये मूर्ति चित्रण किया गया है। कहाँ पे है ये? तो कलोस्टर France, france के कलोस्टर में। किसने बनाए हैं? तो क्लॉस स्लटर ने बनाया। क्लॉस स्लटर मूर्तिकार हैं, उनने गोथिक टाइम के एक मूर्तिकार हैं क्लॉस स्लटर। अब देखिए, अब आर्टिस्ट को बहुत अच्छे से पढ़ना है हर उसमें, है ना, अगले वीडियो में पढ़ेंगे तो उसको आप ध्यान से देखिए। क्लॉस स्लटर ने बनाया ये वेल ऑफ मूसा। किस मटेरियल से है? तो मार्बल से बना गया है। One three nine five one four zero four के बीच में ये बना है। ठीक, क्या है भाई? मूसा का कुआं, वेल ऑफ मोसेस। अब मूर्ति कला तो यही थी मीन्स, और हम लोग जो है थोड़ा सा आर्टिस्ट के उसका जब पढ़ेंगे ना तो और काम अच्छे से डिसाइड डिस्कस करेंगे ना। अभी ये थोड़ा सा बेसिक है तो वो देख लीजिए। अब क्या है, पेंटिंग्स देखते हैं क्या होती है। तो मेहराब की आंतरिक दीवारों और वॉल्टों के कारण जो देखिए जो आंतरिक दीवार है, दीवार में बताया था मैंने आपको फर्स्ट उसमें, ये सब इंट्रोडक्शन है, दिमाग रखना है। क्या है, बड़ी बड़ी खिड़कियाँ बनाते थे। क्यों क्यों बड़ी बड़ी खिड़कियाँ बनाते थे? क्योंकि वो मौसम उस तरह का वहाँ पे रहता था, है ना, ज़्यादा रोशनी नहीं आती थी, अंधेरा रहता था, है ना। तो उस प्रकार के लिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रकाश की ज़रूरत होती थी, तो बड़ी बड़ी खिड़कियाँ बनाते थे, है ना, अच्छे स्टेन ग्लास की बनाते थे। तो उसी कारण दीवारें तो कम होगी ना, है ना। तो यही है कि मेहराब की जो आंतरिक दीवारें हैं, वॉल्ट जो ऊपर बनते थे वो, और बड़े पैमाने पर गोथिक संरचनाओं को भिड़ते हुए हमें विशाल बड़ी दीवारें नहीं मिलती। बड़ी बड़ी दीवारें जो हमें बाकी तक मिलती थी इसमें नहीं मिलती है।
खुले स्थान या खिड़कियाँ सना हुआ ग्लास चित्रों के साथ सुशोभित है। अब क्या है तो भाई जो खिड़कियाँ हैं, जो कुछ खुले स्थान हैं, उसमें ही चित्र हैं। अब बोलोगे खिड़कियाँ तो कांच की थी, उसमें कैसे चित्र है? तो भैया यही खेल है इसका, गोथिक का पूरा ही के स्टेंड ग्लास से पेंटिंग्स बनी है, मतलब हद पार कर दी कलाकारी की। मीन्स अब उनको वो, अब उनको क्या था कि उनको कांच भी ज़रूरी है, विंडो भी ज़रूरी है, लेकिन भाई पेंटिंग भी ज़रूरी है। तो ये भी चीज़ है, आगे पूरी पिक्चर देखेंगे अपन लोग इसकी। तो बस इतना सा बता रही हूँ कि यस वॉल्स नहीं थी ज़्यादा, म्यूरल्स कम बने, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ पे पेंटिंग नहीं हुई। तो कैसे मोजाइक्स एंड ऑल भी पेंटिंग्स के अंदर ही आते हैं। तो इसमें क्या है, जो मणिकुट्टिम है और फ्रेस्को कृतियों के लिए कोई गुंजाइश नहीं हुई। क्यों? क्योंकि खिड़कियाँ थी, लेकिन फिर भी पेंटिंग बनी है। हुई, म्यूरल्स कम थे, लेकिन ज़्यादा क्या था वो देखते हैं। और जाहिर है कि चित्रकारों ने पुस्तक डिज़ाइनिंग के लिए अपने कौशल को लागू किया। एक तो चीज़ वो हो गई कि बड़ी बड़ी चलो वॉल्स थी, लेकिन फिर भी इनने कलाकारी करी। लेकिन अब क्योंकि दीवार नहीं थी, म्यूरल क्या होते हैं, दीवार पे करने की चीज़ है भाई, तो दीवार ही नहीं है तो म्यूरल्स कम गुंजाइश हो गई है ना। सेकेंडली दीवार ही नहीं है तो मणिकुट्टिम भी नहीं होगा, उसमें भी क्या करते हैं, यही तो लगाते हैं ग्लासेस और एंड ऑल, क्योंकि ग्लास की तो खिड़कियाँ बनी हुई है। तो क्या करेंगे, तो एक जो है बुक डिज़ाइनिंग में भी इधर के आर्टिस्ट ने अपना काम किया। अब देखते हैं, आ, कुछ नहीं है इसमें, अपन लोग क्या बोलेंगे, पेंटिंग्स में देख लेते हैं अलग अलग सेंटर पे कहाँ कहाँ पेंटिंग्स हुई है ना। दैट आर्किटेक्चर जितना इतना बिग नहीं है ये, क्योंकि मेन तो डेवलपमेंट आर्किटेक्चर का ही है, लेकिन फिर भी देख लेते हैं अलग अलग जगह पे क्या क्या हुआ। ठीक, तो france सबसे पहला सेंटर। यहाँ की गोथिक कला में ऐतिहासिक विषयों के अतिरिक्त सेंट लुई का जीवन चरित्र हुआ, मीन्स जो हिस्टोरिकल सब्जेक्ट्स हैं उसके अतिरिक्त क्या हुआ, सेंट लुई का जीवन चरित्र, शिशु कब्रिस्तान में बने मृत्यु का नत्र, सेंट मैरीटाइम में बना ईसा के बाल जीवन के चित्र, ये सब उनसे रिलेटेड हैं। साथ में अंकित नरक के दृश्य तथा अन्य स्थानों पर बने कुमारी के जीवन, सिंहासन ईसा, एक मिनट मैं इसको इरेज करती हूँ, क्या प्रॉब्लम हो गई, ओके ठीक है। तो सिंहासन, ईसा, सूली, संतों के बलिदान, एंड्रे आदि की गाथाएं, कुमारी का अभिषेक तथा समकालीन सम्राटों, उस समय के सम्राट एवं ईसाई पदारियों आदि के चित्र प्राप्त हुए। ये चित्र बुक डिज़ाइनिंग में भी प्राप्त हो सकते हैं और इस तरह से जो छोटे मोटे म्यूरल्स इसमें भी प्राप्त हुए। इस शैली के अतिरिक्त अनेक चित्रों में रंगीन कांच का प्रभाव देखा जा सकता है, जैसे शिशु ईसा के जीवन चरित्र या नास्क के चित्रों, the picture of Nask and शिशु ईसा। ठीक, कैसे उनके रंगीन कांच का भी प्रभाव हम देखते हैं, कैसे रंगीन कांच का आओ देखें। बुक डिज़ाइनिंग ये france का ही चल रहा है ना। इस युग के दौरान पुस्तक डिज़ाइनिंग कला में गति पकड़ ली थी। इस तरह से डिज़ाइन मीन्स होती थी पुस्तक, उसमें गति पकड़ ली थी। पेरिस शहर पुस्तक निर्माण और डिज़ाइनिंग का प्रमुख केंद्र था। ध्यान रखिए, हमेशा क्वेश्चन भी आ सकता है कि गोथिक समय, गोथिक के टाइम पे पुस्तक निर्माण और डिज़ाइनिंग का प्रमुख केंद्र क्या था, पेरिस। ठीक है, यहाँ पे ओल्ड टेस्टामेंट और मूल भजन श्रृंखलाओं के स्रोतों को पर्चों पर सुलेखित किया जाता था। जो भी चीज़ें हैं उसको इस तरह से पर्चों पर सुलेखित, सुलेखित मीन्स कैलीग्राफी किया जाता था, उनको लिखा जाता था, लिखते भी थे और बनाते भी थे। यही कला तेरहवीं शताब्दी में अपने चरम पर पहुंच गई, थर्टीन सेंचुरी पे एकदम हाई पे पहुंच गए थे। सेंट लुइस भजनों का संकलन 1256 का एक बेहतरीन उदाहरण है। इसी प्रकार से है वो भी, लेकिन वो मिल नहीं पाया था, तो बस आप ऐसा समझ लीजिए। ठीक, अब आई बात मेन जो मैं आपको कब से बोल रही थी, जो क्या डिफरेंस है ना, book book designing is also different, लेकिन क्या है रंजीत कांच स्टेन क्लास में क्या था, तो देखते हैं। france में रंजीत कांच के प्राचीनतम नमूने आठवीं शती के एसने के कब्रिस्तान के एक दरवाजे में लगे कांच से हैं। इनके अतिरिक्त सेंट डेनी के चर्च में रंगीन कांच के सबसे सबसे प्राचीन प्रतीत है। तो ये सेंट डेनी के चर्च में है। अब आप देखिए, आप बोलोगे ये पेंटिंग है, बट मैं बोलूँगी कि ये स्टेन्ड ग्लास की पेंटिंग है। ठीक है, अब क्या इसमें कॉम्पोजिशन नहीं हो रहा? हो रहा है, लेकिन ये एक खिड़की है। ठीक, इस प्रकार की पेंटिंग सेंट डेनी में मिली है। है डिफरेंट, गोथिक इस तरह से डिफरेंट है। ठीक है, तो ये इस तरह से कॉम्पोजिशंस भी होगा, लेकिन ये क्या से है, स्टेन ग्लास पे बना हुआ है। तेरहवीं शती में विशाल खिड़कियों में भित्ति चित्रों को और भी छोटा कर दिया। मीन्स जब तेरहवीं शती में बड़ी बड़े विशाल खिड़कियां बनी थी, मतलब बहुत और बड़ी बड़ी विंडोज़ बनने लगी थी, तो इस चीज़ को और छोटा कर दिया। इस समय के चित्रों को सौर टेपेस्ट्री कहा जाता है, है ना। सोलर टेपेस्ट्री मीन्स इनमें सोलर टेपेस्ट्री क्यों? क्योंकि ऊपर से वो आता है ना सोलर, वो पड़ सनलाइट पड़ता है उसमें, इसलिए। इनमें सुनहरी कथा, बाइबल के गीत, इतिहास तथा कला कौशल आदि विषयों का चित्रण हुआ है। देखिए यही है सेंट डेनी का चर्च। अब देखो कितना बढ़िया ये ये खिड़कियां हैं, ये आपकी वही रोज़ विंडो, और ये ऐसे मेहराब बने हुए हैं, लेकिन इस तरह का पेंटिंग यहाँ पे हुआ हुआ है। ये देखो, ये वही है, ये बोला था ना मैंने शायद सेंट डेनी के चर्च में जो है जीसस क्राइस्ट और उनका सब्जेक्ट से रिलेटेड इस तरह की ये लंबी लंबी खिड़कियाँ हैं, ये तेरहवीं शती में लंबी लंबी खिड़कियाँ हैं, लेकिन यहाँ पे भी पेंटिंग्स बहुत सुंदर। तो इस तरह की कला है ये, बड़ी प्यारी। अब switzerland पे देखते हैं क्या है। यहाँ की कला france से प्रभावित थी, france से इसका इफेक्ट था। यहाँ एंटवर्प, एम्स्टर्डम, लोम्बार्डी, वोल्टेंस, लोम्बार्डी वंस आदि स्थानों पर सुरक्षित, मतलब switzerland के ये ये जगह पे सुरक्षित म्यूरल पैनल, रंजीत कांच तथा पुस्तक चित्रों के रूप में यह गोथिक की शैली की कलाकृतियाँ सुरक्षित है। ठीक, मोस्टली मेनली क्या आपकी, आपका निष्कर्ष निकलता है हर उसमें भी देख के कि भैया एक तो थोड़े बहुत म्यूरल हैं, थोड़े बहुत पैनल चित्र हैं, रंजीत कांच का बहुत अच्छा सा काम है और पुस्तक डिज़ाइनिंग भी बहुत अच्छी सी है। Saint John Stephen, Peter Paul तथा धर्म पर बलिदान हो जाने वाले महापुरुषों के जीवन चरित्र एवं चित्र अंकित किए गए हैं। पृष्ठभूमि में लाल, नीला तथा सुनहरा रंग है। ठीक है, इस चीज़ को हम जो पेंटिंग्स हैं उसको हम डिटेल आर्टिस्ट के साथ ही पढ़ेंगे, लेकिन अभी बस देख लीजिए कहाँ पे किस तरह का काम हुआ है। यहाँ पर कला का विकास 127 spain की बात कर रहे हैं, 127 1525 के मध्य तक विस्तृत है। प्रायः कौसाइल, Valencia, Burgos, Toledo, Granada, Teruel, Barcelona, Andalusia, Mallorca, Aragon, ये सब spain की जगह हैं, है ना। आदि में यहाँ के गोथिक उदाहरण सुरक्षित हैं। यहाँ की कला में ही ईसाई धर्म से संबंधित तथा संरक्षकों और राज परिवार के चित्र अंकित किए गए हैं। यहाँ के जो राज परिवार हैं, संरक्षक हैं और ईसाई धर्म में इनके चित्र अंकित किए गए हैं। spain में रंगीन कला, आ, हाँ, हम्म, spain में रंगीन कला पर आरंभ से ही फ्रेंच प्रभाव रहा है। ठीक, अब मध्य यूरोपीय देश, तो इन देशों में गोथिक प्रभाव कब फोर्टीन सेंचुरी के आरंभ से ही व्यापक हुआ। फोर्टीन सेंचुरी के आरंभ से प्राय Byzantine तथा ROMANESQUE शैलियों का प्रचलन यहाँ बहुत रहा, मध्य यूरोपीय जो भी जगह। इस कला को प्रधान केंद्र जर्मनी के कोलो, ऑस्ट्रिया के वियना, ये सब अलग अलग, जर्मनी में कोलो, वियना, चकोस्लाविया, साल्जबुर्ग, बेवेरिया, पोलैंड, पूर्वी एशिया, ये सब चीज़ों पे किसका प्रभाव रहा भाई, ये गोथिक कला का प्रभाव देखने को मिला। अब इंग्लैंड देखते हैं, इंग्लैंड बढ़िया एकदम। यहाँ पर ईसाई धर्म तथा संरक्षकों, पादरियों, राज परिवार तथा उनके जनजीवन विषय गोथिक शैली के विभिन्न चित्र प्रायः विचेस्टर चैपल, Westminster Abbey, Saint Faith Chapel, Saint Stephen Chapel आदि भवनों की दीवारों पर अंकित है। क्या ये सब इनसे रिलेटेड अंकित हैं। विंचेस्टर के अंकित मेडोना तथा शिशु, ये विंचेस्टर जगह पे जो है मेडोना और शिशु का एक चित्र। लाजवर्दी की पुष्टि भूमि पर गुलाबी, पीले, लाल तथा हरे रजत रंगों के द्वारा अत्यंत आकर्षक है। ठीक है, देखिए इस समय गोथिक में बहुत सारी मेडोना एंड चाइल्ड की पेंटिंग है, है ना, गियोटो ने बनाई, ड्यूसियो ने बनाई, है ना, तो वो सब चीज़ें हम देखेंगे आगे, लेकिन ये इस प्रकार का मैनचेस्टर का इंग्लैंड में फेमस है कि एक विशेष चित्रण पद्धति प्रचलित है, रणजीत कांच की तो है ही, जिसके प्रवर्तन का श्रेय संत डैनी को है। संत डैनी का जो हम उसमें भी अभी देख चुके हैं पीछे, उनका जो कैथेड्रल था उसमें भी इस पद्धति में आकृतियों के मध्य रणजीत कांच की पत्तियां जड़ दी गई है। अब जिस तरह से अब मेरे को ये कंफर्म नहीं है कि ये वही वाली है कि नहीं विंचेस्टर का, लेकिन इतना समझ लो कि इस प्रकार का ये था और उसमें जो है आकृतियों के मध्य एक तरह से आउटलाइन बाउंड्री के लिए रंजीत कांच वो भी यूज़ किया गया है। यहाँ पे कैसा टाइल्स जैसा प्रभाव यहाँ पे देखने को मिला है इसी पेंटिंग से। अब इटली, ये लास्ट देख लेते हैं। यहाँ की गोथिक कला में भी ओल्ड तथा न्यू टेस्टामेंट की कथाओं का चित्र है, प्रधान रूप से हुआ है। आरंभ में तो कला पर धर्म का कठोर अनुशासन था। अब देखिए, जिसने आप लोगों ने सबने ही पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा भाई, क्रिटिसिज्म, कला समीक्षा, उसमें हम लोग जब डिस्कस करते हैं आर्ट और रिलीजन के बारे में, तो उसमें भी यही होता है, जब, जब धर्म कला को अपने हिसाब से चलाती है और जब कला धर्म को अपने हिसाब से चलाता है, दोनों चीज़ पे अपन क्रिटिसाइज़ करके देखते हैं। तो वही चीज़ है कि कला पर धर्म का कठोर अनुशासन था किस समय, ये गोथिक के टाइम, है ना, कोई कला को अपने हिसाब से कुछ नहीं चलाना, किंतु कलाकारों द्वारा अपने संग बना लेने के उपरांत कला कुछ स्वतंत्र हुई। इटली का पुनरुत्थान, इटली बहुत प्रमुख केंद्र, आगे पूरी कहानी आने वाली है, तो आप बिल्कुल उसका इफ़ेक्ट गोथिक में क्यों नहीं होगा, तो वही चीज़ वो पहले ही बोल दी है कि इस तरह का जो अनुशासनित नियम था उसको कलाकारों ने अपना संग बना के ख़त्म करने की स्टार्टिंग करी, है ना, और जनजीवन के हर शौक को अपनी अभिव्यंजना का आधार बनाया। यहाँ के प्रसिद्ध भित्ति चित्र सेंट असीसी में सेंट फ्रांसिस्को तथा सेंट पीटर, है ना, इनका असीसी का जो सेंट फ्रांसिस्को सेंट पीटर है, ये देखिए उन्हीं के पेंटिंग है ये।
वहाँ पे है। पादुआ में एरेना चैपल, फ्लोरेंस में Saint Croce Uffizi, Maria Novella, Saint Marco convent, Marco का convent, Siena town hall, Naples, Pisa, Umbria, Rome, Bologna तथा वेनिस आदि स्थानों के चर्च, उपासना गृहों एवं अन्य धार्मिक भवनों पर अंकित है। italy के, italy का तो अब भैया मेन सेंटर बनने वाला है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे तो कला चरम पे जाएगी। italy की कला में इस युग के परिप्रेक्ष्य तथा गहराई देने का बहुत प्रयत्न हुआ। मीन्स देखिए इस युग में एक जो फ्लैटनेस अभी तक था मेडिवल का, है ना, एक फ्लैटपन था, सपाटपन था, उसमें बहुत परिप्रेक्ष्य पर्सपेक्टिव देने का प्रयत्न किया। अब तक आकाश प्रायः सुनहरी बनता था, अब वह नीले रंग से बनने जाने। पहले अभी तक आकाश सुनहरी, जैसे कि हम क्या बोलेंगे, किशनगढ़, किशनगढ़ में बनते थे ना बहुत सुनहरी, किशनगढ़ में ही बनते थे आ, सुनहरी कलर के वो क्लाउड्स, है ना, जैसे किशनगढ़ का देखते हैं वैसे इस समय अभी तक भी बनते थे। जो बादल बनेंगे तो भैया सुनहरी कलर से बनेंगे, लेकिन italy में ऐसा चीज़ कुछ चेंज होने लगे और अब वो ब्लू से बनाने लग गए, ठीक है। तो इस तरह का पेंटिंग्स यहाँ पे भी मिला था ये, है ना, ठीक। तो ये तो हमारा तो क्या था भैया, पेंटिंग्स थी, ठीक है, पेंटिंग्स हो गई, मूर्तिकला हो गई, इस तरह की चीज़ें होती थी। अलग अलग सी कोई मूर्तियाँ थ्री डी फॉर्म में नहीं मिली, मोस्टली सब रिलीफ आर्किटेक्चर जो भवन है, आर्किटेक्चर है, उसी में ही मिला है, ठीक। पेंटिंग भी इन्हीं में मिली है, कोई अलग से कुछ नहीं मिलते था। लेकिन अब आगे जो पुनरुत्थान पढ़ेंगे दोस्तों, उसमें ऐसा नहीं होगा, उसमें सिर्फ चर्च कैथेड्रल तक ही पेंटिंग, यही अंतर साफ दिख रहा है ना, क्योंकि पहले जो पेंटिंग है उसका चाहे टॉपिक हो, चाहे उसका सब कुछ स्थित भी हो, वो कहाँ पे है वो उसी के अंदर था। लेकिन ऐसा नहीं होता ना, लियोनार्डो ने जो मोनालिसा बनाई तो वो कोई किसी चर्च में रखने के लिए थोड़ी बनाई, तो वही चीज़ें हम अंतर आएगी अब, है ना, आगे बहुत परिवर्तन आएगा भैया, तो इसलिए तो पुनरुत्थान बोला है उसको, ठीक है। तो बस उस पुनरुत्थान से एक वीडियो दूर है हम, है ना, एक चीज़ हमको और पढ़नी है, उसके बाद पुनरुत्थान शुरू कर देंगे, उसका आरंभिक है ना, उसको बहुत डिटेल में, वो पता नहीं दो चार वीडियो में भी बन सकता है वो, उसमें बहुत पढ़ाना है उसको, तो उसको बहुत पढ़ना है, जहाँ से पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका आ, हमारा ये कंप्लीट हो गया। और अब हम क्या करेंगे भैया, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो, यही बोल रहे हैं, मैं तो कुछ भी नहीं बोल रही, ठीक। और अगर कुछ भी आपको डाउट हो तो आप इससे मुझसे जुड़ सकते हैं। अब जो है अगला हम क्या अगले नेक्स्ट वीडियो पे लाएंगे स्कल्पचर्स और पेंचर्स, है ना, बहुत ज़्यादा है वो थोड़ा, और उनको डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है, तो एक वीडियो सेपरेट बनाएंगे तो ज़्यादा प्रॉपर रहेगा मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अलग अलग में बहुत हौच पोच हो जाता है एक साथ में, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय बाय, जल्दी मिलेंगे, जल्दी कोशिश करती रहती हूँ यार, बट एकदम जिस स्पीड से अभी तक हो रहा था उस स्पीड से नहीं हो पा रहा है, लेकिन कोशिश करेंगे, लाएंगे, है ना। तो तब तक के लिए bye bye, wish you very all the best.
वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, मुझे कमेंट सेक्शन पे लिख के ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो और अपनी ऑडियंस आप खुद बनाओ, ठीक है? अपने चैनल की ऑडियंस आप बढ़ाइए, ठीक है? तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Wish you a very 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 all the best.